आप देख रहे हैं न्यूस बीट पारस जहाजेब के साथ अंदरूनी दुश्मन हो या बैरूनी सब को कर दिया राहील शरीफ ने ला जवाब और क्या मीरास का तसलसल जारी रहेगा ये हैं वो भी चिन पे बात करेंगे आज न्यूस बीट में पाकिस्तान के रुएती दुश्मन के खिलाफ शुजात और बहादरी की आला तरीन मसाले जर्नल राहील शरीफ को वरसा में मिली लेकिन तीन साल कबल पाक फोज के इस मनफरिज सिपा सलार ने मलकी बका की जंग के लिए अंदरूनी दुश्मन का इंतखाब किया यू पाकिस्तान ने दुश्मन की सबसे बड़ी इंसदादे देश्चतगरदी जंग जीतने का इजाज हासल किया मुलक के तूलो अर्ज में पहली फोजी कारवाईयों को आईनी और कानूनी तहफुज के साथ साथ सिवल एदारों का तावन हासल करना असान ना था ये जनरल राहील की वलवला अंगेस के आदत थी के एदारों के दर्मयान तारिखी बते इतमादी भी आड़े ना आ सकी नमाकों के साथ पारली मिर्ड ने जो इक्तियारात तफवीज किये इसके मुबईना अम्तियाजी इस्तमाल पर सियासत हुई देशतगर्दी और करप्शन के गट चोड का बियानिया कुछ सियासी हलकों की जानिब से हदफे तनकीद बना गुवर्नेस के इशु पर कोर्ट मांडर कांफरंस की प्रेस लीज अडवाईजरी को वफाकी हकूमत ने आईनी हदूत की खलावर्जी जाना मगर आपरेशन जर्बे अजब की काम्याबियों के साथ साथ जनरल राहील चरीफ भी अवामी मकबूलियत की बलंदियों को चूने लगे ऐसे में कुछ हलके सियासी स्टेटिस को में फैसला कुन तबदीली के लिए इनकी जानिब देखने लगे लेकिन ऐसा कोई भी इश्टियाल और अपील इनको आएंसे मावरा कदम उठाने पर माइल ना कर सकी सवाल ये है के तारीखी तल्खियों को बुलाकर सिवल और फौजी के आद़ जनरल राहील चरीफ की पेशावराना मिरास को किस तरह इस्तेकाम देती है पाक पौज जिन्दाबाद पाकिस्तान वाइंदाबाद जुर्रत हिम्मत और सलाहियत जरनल राहील शरीफ की मिरास है और हमारी फौज का हर सपाही इस मिरास कामीन है इसलिए मुल्की बुनियादों को खोकला करने वाले देशत गर्थ हो या पाक वतन की तरफ मेली आँख से देखने वाला भारत डरता भी है घबराता भी है लेकिन छुप छुप कर वार करने का मौका जाने नहीं देता मिस्टर नरेंदर मूदी तुमने पाकिस्तान को दावत दी थी ना कि आओ गुर्बत भूक और बेरोजगारी से जंग करते हैं तुमने कहा था ना कि आओ अमन की बात करते हैं और अब तुम ही सरदे गरम करते हो हमें बरहम करते हो आँ गुगलते शोलों में अमन की बात करते हो याद रखो तुम फरेब की चाल चलोगे हम घजब का जवाब देंगे और तुम्हारी सोच से बढ़ कर देंगे तुम कुछ करने का सोचोगे हम कर गुजरेंगे समल कर रहना बच कर रहना हम से ना टकराना वरना पश्टाओगे रोजाना हम ना बुटान हैं ना निपाल और ना ही बंगलादेश हम पाकिस्तान हैं मेली आँख निकाल सकते हैं उटते हाथ तोर सकते हैं वक्त आएगा तो सिखा देंगे कि सर्जिकल स्ट्राइप क्या होती है और ऐसे सिखाएंगे कि तुम्हारी नसले याद रखेंगी ये अज़म था, है और रहेगा पाक फॉज में गयादत की तब्दीली, भारत जहरियत और हमारा जवाब इसी बारे में प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे और आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है पी-म-ल-N से हमें जॉइन किया है सैनिटर जनरल अब्दलकयूम साब ने, हमारे साथ सेक्यूरिटी एनिलिस्ट जनरल एजाजवान साब मौजूद है जनरल नईम लोदी साब ने हमें जॉइन किया है और जनरल अमज़श्वेप साथ प्रोग्राम में हमारे साथ आज मौजूद होंगे असलाम अलेकूम बहुत शुक्रिया आप सबका पहरे लेंगे ब्रेक देखते रहेगा निउस्पीड जनरल अब्ल कयूम साब सर आप से शुरू करते हैं जनरल रहील शरीफ का जाना ये एक दोर का खात्मा है या एक रिवायद की इत्दा है कि हमारे यहां भी आर्मी चीफ जो है वो अपनी अपना चनियो और मुकमल करके बाइज़त तरीके से पूरे प्रोटोकॉल के साथ जा सकते हैं या देखें जनरल वही रहील शरीफ जो है वो मैं ये कहता हूँ कि हमारे पाकिस्तान की ही रो हैं जिस महौल मौनों ने टेक ओर किया और जितने बड़े चैलेंजिस थे इंटर्नल भी और एक्स्टर्नल भी चूँके दुश्मन आपका मुलक के अंदर भी था और बाहर भी लकत में भी अंदर जाना मुश्कल था जूरत नहीं थी कि ये इसका ब्लो बैक होगा आप उड़ जाएंगे लेकर जनरल रहील शरीफ ने एक सही सालार की एसियत से अपने वो डिशियंज लिए और और फिर टाइम से पहले बलके टाइम पे नहीं टाइम से पहले अनौस कर दिया बिलकुल मुझे याद है जब मैं मिलिटरी सेक्टरी था तो उस वक्त जनरल वहीद का कर दे उनका भी तीन साल हुए और तीन साल के खातम के उपर हुआ देखे एक्स्टेंशन उन लोगों की हुई ज्यादातार मासवा क्यानी साब के जो इन्होंने मार्शला के उसम कि अगर अगले दिन जर्दारी साब से किसी ने पूछा ना कि आपने तीन साल के तो उनका मैंने अपने आपको मजबूत किया वही लेकिन उनके पार्टी के सीनिया लोगों के खलत फैसला थाए ये फोज जो है एपसलूटली आप पॉलिटिकल है एपसलूटली इसका कोई तलक ये नेशनल सोच के लोग हैं हम सब सोलजर हैं और हम ये समझते हैं कि हम पाकिस्तानियत हमारे निगाहों में ये सूबूं की बांडरियां भी इर्रेलेवेंट है ठीक हम तो उदर से लेके सियाचन से लेके सरकरीक तक कभी दर कभी दर हर जगा पे हमारी पोस्टिंग ह होती है और बड़ी अच्छी बात है लेकि पता नहीं क्यों चेर्मन सेनेट रजा रबानी साब क्यों फिर फॉच को बीच में ला रहे हैं सेवल बिलिटरी रिलेशन्चिप की उन्होंने बड़ी बात किया आगे इस पर बात करूंगी लेकिन एक और बात सर बड़े बैनर् कोई सोचा गया इस हवाले से और सर क्योंके ये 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 चीज़े वो अलामत है ना कि जो अवाम है जो तवकात उन्हें आपकी हुकोमत से एक सियासी हुकोमत से होना चाहिए जनरल राहील शरीफ सिर्फ थी या देखें ये बड़ा अनफार्शनेट था कि इस तरह की और उस में जनरल रहील शरीफ आने वाले हैं आपको देखा ये इनका तरीक इनसाफ का दर्ना हुआ उसके अंदर फिर जावेद आशबी साहब ने कहा कि हमें ये बतायागा फिकर ना करें वो आ आ जाएंगे किसी ने कहा थर्ड एमपायर पहुंचेगा क्या ये आर्मी को भी डैम कि जो नए आर्मी चीफ हैं उनके लिए मेरिट क्या होगा चूंकि जो सिविल और असकरी हलके हैं वो तो कह रहे हैं कि सिनियॉरिटी को देखना चाहिए तो क्या मेरिट वही होगा या जो मिया नवाश हरीफ के नजदीक मेरिट है वो होगा देखें बात यह होती है कि मेज ये जो उपर चार पांच बंदे सामने आएंगे ना उनके अंदर ये चुके आइनी तो पर और पर और उनकी है तो आइम शूर बेस्ट बंदा ये सारे बेस्ट हैं लेकर लेकर ये सवाल फिर भी अपनी जगाए जनल अमज़ शुयप साब से मैं पूछूंगी जनल अमज़ सेनियरिटी की बात की जा रही है उसको लिए तरजी दी जाएगी टें सेनियरिटी सिर्फ ऐसमें मैरिट बहुन में यह चीज हम जरूर है कि सीनियर मोस्ट आदमी में अगर कोई खराबी यह और वह पूरी रिक्वार्मेंट्स पूरी करता है तो उसी को पर्मोड करना चाह मेरिट में सबसे पहले सिनियॉरिटी और सिनियॉरिटी के ओपर ये आप उसकी सूटेबिलिटी फ्रॉम वेरिस एंगल्स और अब मिया साथ के हवाले से अगर बात की जाए तो उन्हें का सुटता है जुके होना तो बहुत कुछ चाहिए होना तो मुल्क में पौर अंदर ले और दा कॉछली फो का जो जाए तो ने का जाए शूंक का अईनी हाक है ये एक और बात बात बतारें जबसी हाक ने चाहिए खनी अड़ है अनको तरीकश कार आना चाहिए या नहीं आना चाहिए लेकिन बारल उनका यी नका पौठ हासिल है Ettा उनको आईनी merit पे बनाएं ऐसा क्यों लग रहा है कि हमारे हैं कुछ सियासी तब्दीलिया और कुछ सियासी लोगों कि जो इरादे हैं वो जनरल राहील हाती है कि इन जैसे लोग बाहर बैटके इस मुल्क को चलाते हैं और वो हदराद जो उनके जाके उनको नौरतन बनके महाँ पास बैटते हैं उन पे भी रोना आता है ठीक जरदे लिए मुल्क के हालाद बिगड़े इनी चीज़ों की बज़े से हुए हैं कोई लंदन से चलात है उसकी तवकात उसकी उमीदों का महवर ये सियासी हुकूमत के बजाए सियासी लोगों के बजाए जनल राहिल शरीफ थे क्यों देखें उस वक्त अवाम की सबसे बड़ी परेशानी थी लाइंड ओर्डर सिचुएशन और आमन की सुरते हाल क्योंके कोई न नमाजें आपने नाम लिया है पाकिस्तान आर्मी के जो आपरेशन शुरू किये गए थे जनल क्यानी के दोर में उन साथ के बाद जब ये आठवा आपरेशन लाँच किया गया जनल राहिल शरीफ की क्यादत में तो वो जिस अमन की तलाश पूरी कौम को थी वो उने नजर आया ठीक आज हम देखते हैं कि मुल्क में 70% देशत गर्दी के वाकियात कम हो गए इसमें कोई दोराई नहीं है जो अमन की फिजा ओवरॉल है उसमें बहुत बेतरी आई है लोगों का कॉन्फिड़नस अदारों पे बहाल हुआ है और उसमें पॉलीस ने बड़ी कुर्बानिया दी ह उन्होंने बहुत काम किया है लेकिन लीड रोल चुंके पाकिस्टान आर्मी का था तो उस वज़ज़ से जो लेकिन इसके लिए दारों ने अपने अख्तियार उनको सोपेस है लोगोंने मसीहा जो समझा कि जिन्होंने हमें इस दैश्यत गर्दी से निजात दिलाई है वो पॉलीस और उनका जो क्यादत कर रहे थे पाकिस्तान आर्मी की जनरल राहील शरीफ की साथ क्या है वो निकर कर सामने आई हर दिल अजीज जो जनरल राहील शरीफ बनेना उसकी सबसे बड़ी वज़जा ये थी कि उन्होंने भारत को भारत की जबान में जवाद दिया जो हमारी जो ह्कूमत है हमारे जो सیاسी लोग है वो ये काम क्यों नहीं कर सके सर मूदी के साथ कोई जाती तालुपात है या कोई भारत के साथ जाती मफादाथ है जो जिसकी कीमत पाकिस्तान बुगत रहा रहा है सर ये एक उन्फॉच्वेशनीट सिचकान की जो प्रिजेट ग करनल रेंक का किसी मुलक के अंदर से गिराफ़तार हो जाए दुश्मन मुलक का ये एक बहुत बड़ी लीड थी बहुत बड़ा हमारे पास एविदेंस थी और जिन्दा है अभी है फिर हमारे पास अभी जो हमने डिप्लोमेट्स को एक्षपल किया कंट्री से वो भी अफगा जो कैश्मीर में जो कुछ हिंदोस्तान कर रहा है ये तीन वो इश्यूस थे जिन पर प्राइम मिनिस्टर आफ पाकिस्तान को चाहिए था ही शुड आफ कम वेरी हैवी ऑन देस इस इस हमारा वो पाकिस्तान का पूरी एक तो अपनी जबान से कौम को इतमाद में लेते खु हपने वो स्टेंड नहीं लिया उस तरीके से इन वीकनेस को इंटरनेशनली और बाईलेटरली उनको केश को ठेकप नहीं किया और इससे पहले एक जो पुराना किसा हम भुगत रहे ना भारत को पाकिस्तान के एरादे आरभी चीष्ड की ज़़ानी पता चलने चाहिये रिखकोंत Imagine को ऑर्मी आ ठेंड़ी स्कोई कोई कर रह रहे हैं ना भारत पाकिस्तान के धा एरादे आप चार बाते चे बलाए हुए है। उसकी बड़ी सिंपल सी वज़ा है कि आप एक आदमी से डील करे हुए है। और आप चाहते हैं कि आप उसी से डील करते रहें बजाए इसके कि कोई ऐसी अनोनी शक्सित आजा है जिसके बारे में आपको पता नहीं है। और यह एक strength है institution की, और मैं ये कहूँगा का अगला और ये strength अब दूसरे institution में भी लेएं, के हकूमत का जो prerogative हैं वो यह कि छिर्फ टॉप मैन को कर सकती है कर सकती है, आर्मी के केस में बाकी cases में वो नीचे तक select करती है IG से लेकर थानेदार तक ठीक है ना और section officer से लेकर secretary तक और इसलिए वो और judiciary में भी आपको पता है लेटर लेंटरिज हैं तो यह तो वो है कि extension के लिए वो क्यों इतना कोशिश करते हैं यह एक नोन बंदा होता है वो जैसे भी है दूसरा राहिल चरीफ साब के अगर एक बात एक credit मैं दो हूँ वो तो यह है कि इन्होंने जो civil military relationship है यह tense होने के बावजूद I would say कि वो normalist की तरफ लेकर आए हैं कि इसमें जितने शकूक और शभात थे जब उनको रोका गया वो रुके हैं उन्होंने जरूर मश्वरा दिया है उस मश्वरे को कुछ लोगों ने dictation समझा लेकिन मेरा ख्याल वो मश्वरा ही था लेकिन जहां उनको कहा इदर रुक जाएं तो रुक गए चाहे वो जनूबी पंजाब था या सिंद का मामला था या जो भी था आपने का कि प्राइम निस्टर साब का मेरिट क्या होगा मेरा ख्याल है कि जब एक पैनल आ जाएगा जो कि फौज की तरफ से आएगा उसके बाद उनका हक है उस चार में से किसी को भी कर ले चार नाम तो आ गए ना सर समय और मैं आपको यकीन दलाता हूँ कि उनका जो भी मेरिट हो वो जो भी उसके अंदर जमा तफरीक करें बंदा ठीक है जो मर्दी करें जो मर्दी करें अच्छी बादा ठीक ही आएगा आप जरा सिफार्ती मास पर हम वोई जवाब दे रहे हैं जो आप बात कर रही है वो यह है कि मेरे ख्याल है कि बहुत सक्ट जवाब की दरूरत है जो थोड़ा सा मिसिंग है उसकी वज़ाए यह है कि यह तो अलग बात कि दुनिया हमारी बात सुनती है यह नहीं इसमें तफसील में जाने के दूरूरत नहीं आप भी अच्छी तरह जानती है नहीं सुनती नहीं जानती है उसकी वज़ाए यह नहीं लेकिन हम जिस लेवल पर सुनाना चाहिए उसमें भी ठोड़ी कुता ही है पर ग्र्शामपल दो ऐटमी मुल्क है नेबर्स हैं, उनके दरमयान इसकदर कशीदगी है और आप सलामती काउंसल को मूव ना करें बड़े अचम्बे की बात है आज ब्रीफिंग दी गई है स्थाज़ी साब की जाने प्रसा लेकिन एलो सी के ओपर जो हमारा जवाब है क्या ये काफी है या अब इस से ज़्यादा बढ़ कर इस पर हमेरी राया मैं देता हूँ वो यह है कि हमें ये देखना चाहिए कि हिंदुस्तान को तकलीफ कहा है उसकी वजुहात कहा है वो तो बड़ी सारी लगती है तीन चार तो बड़ी बड़ी है ना कि सीपैक आपका कामयाब हुआ जर्ब अजब आपकी कामयाब हुई कराची में अमन ले आए बल्चिस्तान में अमन ले आए और अब और इनिशिटिव्स हो रहे हैं जैसे अब हम फट्र देर पहले दिकर रहे हैं रशिया चाइना मिलकर पाकिस्तान को इन्वाइट करें कि आफगानिस्तान की बात करें ये बहुत बड़ी बात इसको कैसे हजम करें मेरी अपनी राय यह गलत हो सकती है कि यहां तो उनको तर्की बातर्की जवाब देते रहें बढ़के दें अगर वो हमारे तीन लोग शहीद करते हैं तो बेशा काम उनके आठ मारें दस मारें लेकिन असल फोकस इन्ही कामों पर रखें जिससे उसको तकलीफ होती है और वो इन्हीं से डायवर्ट करना चाता है हमारी तवर्ज़ों और एक बड़ी बात जो मैं भूल गया कि किश्मीर की जो मुवमेंट है उसके उपर परदा डालना चाता है तो मेरा ख्याल अगर हम उनका केस उठाएं इंटरनाशनल लेवल पे उनकी मदद जारी लखें तो यह तारी एक और बात फिर आगे चलेंगे प्राइम मिनिस्टर भी हो ना हो कोई इशू है तो मैं यह कहूंगा कि वजारते खारजा को बहुत आहमियत की ही वज़ा से प्राइम मिनिस्टर ने उसको अपने हाथ में रखा हूँ लेकिन इसके बाद एक बात आड़ करना चाहूँगा जब आपने अपने हाथ में वज़ारते खारजा कर ली तो आपका यहाथ नी पहूंचता आप कहें कि खारजा पॉलिसी जी-एच्क्यू में बनती है या फिलानी जीज़ा बनती है ठीक है सर ये खारजा उमूर की नाकामी की जिम्मेदारी किस पर है और दूसरा ये कि ये एक कॉम्पिटेंट फॉरिन मिनिस्टर लगाने में मिया मुहमद रवाज शरीफ साब को जनरल अब्दु कयूम साब रुकावट क्या है सर अब तो हर तरफ से आवाजे उठना शुरू हो गई है ठीक है फारिस एक तो आपने जो इंट्रो दिया वो इतना अच्छा और इतना जजबाती था कि कही दफ़ा आपके नाजरीन को ये शाक होगा कि ये कैसे एक सिविलियन खातून लेकर उनको ये नहीं पता कि ये हम चार भी फौजी है और आप भी फौजी फैमली से तो जजबा वही है बिल्कुर सेर इस इस इशू में तो पतली क्या हो जाता है दूसरी बात यह है कि हम ने ये बात की के रहील शरीफ साब ने बियानात सक्थ दिये तो आकूमत में बियान भी सक्थ देने चाहिए ये को एक होती है देखे जो फौजी कमांडर है ना जो हालत जंग में है मश्यर की सराद मघर भी अंदर भी वो तो कडाकेदार जवाब देगा और सिर्फ जबानी कलामी नहीं कोगा वो लूसी की उपर बेफिटिंग रिस्पांस भी देगा जो पुलिटिकल लीडर्शिप होती है वो वो लैंगविज नहीं बोलती पुलिटिकल लीडर्शिप पुलिटिकल और डिपलोमेटिक फ्रंट्स की उपर अपना जोर लगाते हैं जहां वो कहते हैं कि इनको आप हुमेन राइट्स की बात करें यूएन चार्टर की बात करें रेजलूशन की बात करें जनेवा कर्वेंशन की बात करें और लोगों के साथ इंटाच रहें तो आई अशूर यू देखे नवाज़ श्रीफ साब ने एक महजब मुलक के अंदर एक प्राइम मिनिस्टर ने यूनाइटेड नेशन के फोरम पे खड़े होके जोरदार तरीके पंच लाइन ये उनकी स्पीच की कश्मीर की जो आज तक इस ने की इसके अलावा भी देखें हम लोग एन्वाइज के तौर प्या हुआ उसका उस पंच लाइन का फॉलो अप क्या हुआ है सर वो डोजेश भी दिये थे जाके लोग साब ने बहुत अच्छी बाते किये मैं आपको अथा हूँ कि लोग ने ये कहा कि ये अगर बार इफेक्टिवनेस नहीं होती ना हमारी आवाज की तो इसका कसूर हमारा नहीं है सारा यानि हमारी भी शेयद उसके अंदर कुटाई कुछ होगी नहीं नहीं ज्यादा क्या कह रही हो कभी हम कह रहे हैं अगर स्यासी हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है सिपार की सता पर हमारी जिम्मेदारी नहीं है यह मैं जब हमारी कह रहा हूँ तो उसमें फौज, भाकूमत, यह सब पूरी कौम की मैं बात करूँ, यह हमारी पाकिस्तान की कमजोरी नहीं है, यह उन लोगों के डबल स्टेंडर्ड्स हैं, बैनल अक्वामी ताक्तों के, जिनके अपने मौशी और स्ट्रेटिजिक इंट्र भारत पूरी दुनिया में रागलाप रहे हैं कि पाकिस्तान देशितगर्ध है, जूटा सर्जिकल स्ट्राइक का वो दावा कर रहा है, कौमपसेट डायलॉग से भाग रहा है, मसले कश्मीर से हमारी तवज्जु हटाने की कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान को दुनिया में और बरतानिया और यूरोप के अपने मफदात हैं, और और पस है चल्मन हमें कहते भी हैं, कि भी आप तो कहते हो करो, हमें पता है, ये अट्रासिटीज हो रही है, लेकन हमारे तो थर्ड ट्रेडिंग पार्टनर है, हमारा डियास्पोरा है, उसकी इतनी तादाद है, ये उ इनको पालीसी वाज़े है, मिलिटेरली बेफिटिंग रिस्पांस, पुलिटिकली, डिप्लोमेटिकली, वी वुड लाइक कि ये पुलिटिकल इशूज है, कि इनको पुलिटिकली हल करने जाएगे, पाली बंद करके देखें, हमारा पानी बंद कर देगा, जरा जरा कि शुरूबे से भरपूर हमारे दो एड़ुजर्जर्स हैं, क्या ये काफी हैं सर्? पहुकूर्इ हम पहले आपने ब्रेक तो नहीं लेनी अबी है? ब्रेक लेनी है तो ब्रेक ले लो. अच्शाब बात ये है, फॉरन पॉलिसी मिया साब की फिल्ड नहीं है. मिया साथ उसमें कोई महारत नहीं रखते कि उनको अपने पास रखना चाहिए जुल्फकारी ले भुटो की आपने बात की भुटो का स्ट्रॉंग पॉइंट इसकी फॉरंड पॉलिसी थी पॉजा असिफ ने का वो इसकाम को जानता था और इंटर्नल पॉलिसी दूंकी उसमें प्रॉब्लम करेंगे अब चीज यह है कि इस फॉरंड पॉलिसी को चलाने के लिए जिसमें आप एक इस फॉरंड पॉलिसी को अपने एक फैमिली के रिकॉरिमेंट के मताबख चलाते हैं उसको अगर आप अपने पास नहीं रखेंगे तो प्रोफेशनल फॉरूर्ण मेरिस्टर जो होगा वहां पे वो उसको मुल्क की दुरूर्यात के मताबब चलाएगा अभी दौरा हुआ टर्की का, टर्की के इन्होंने भी कई दौरे किये टर्की की, टर्की के साथ तालुका जो हैं, वो एक फैमिली के नावियत के हैं सीपैक की हम बाचीत जब करने जाते हैं, चाइना में हैं तो मिया साथ का पूरा कुनबा जाता है वहां पे हमारे लोग नी जाते हैं जिन्हों ने जाके प्रफेशनल्स ने ये मामलात करने हैं फिर आप देख लीजिए के इंडिया के साथ उनकी खायश बिलकुल ऐसे थी जैसे के एक अकेला आदमी अपने तोर पे खायश कर रहा है कि मैं अंसे तालुकाश बढ़ा लूँ ग्राउंड रियालिटीज कुछ और हैं वो आपसे मुहीं नी राख बाना चाहते हैं आप देखेंगी कि उस तरह में आता हूँ अच्छा बात ये है कि ये फॉरण पॉलिसी अगर आर्मी इसमें इंपूर दे रही होती या आर्मी कंट्रोल कर रही होती तो उफा में जो जॉइंट कमिनिकेश हुआ था उसमें कश्मीर का जिकर ना होना सवाल ही पैदा नहीं होता अगर एक चीफ अब आपमी स्टाफ अपनी हर तक्रीर में कश्मीर का जिकर करता है तो उफा से जो वो आई आपकी स्टेटमेंट तो केते हैं अक्वाम में मुतैदा में अजाला कर दिया ना नहीं वहां तो किया है लेकिन जो बहुत सारे इशूज है मिसाल के तौर में आखी चीज़ बताओ आँ आज सारी दुनिया का सबसे बड़ा मसला टेरिजम है हमारा कश्मीर है लेकिन दुनिया का कश्मीर नहीं है उस टेरिजम में इंडिया इससे फाइदा उठाता है कि वो पाकिस्तान को साबत करता है दुनिया में कि हम टेरिस्टेट हैं और हम एपी सेंटर ने टेरिजम का अच्छा अब उसको देखिए कि 2008 में भारत में एक वाकिया होता है टेरिजम का फिर जाके 2016 में होता है आठ साल में पाकिस्तान में इतना खून खराबा हुआ और इतने लोग मारे गए इतना कुछ हुआ लेकिन वो एक राग अलाबता रहा बड़ा फोकस रहा और दुनिया उसकी बात मानती रही इसलिए कि यहां पर सूसन राई हिसाई कोई बाहर से आया आगे हमें कहा गया अब बरेक ले लूँ से जो आपने बात किये ना फिल में यह ब्रेक के बाद जानूगी कि इसने नेरेटिव भी आपने बताया है जो भारत ना जानुए पूरी दुनिया बहीं बल्कि अक्वाम में मुत्तहदा में दे रहा हम इसको रद क्यों नहीं कर सके हैं अचा सर ओने रागें जनरल एजास अवान सब जो बात जनरल अमझे श्वेफ साब किया रहे थे मैं चाहूंगी जरा अब जल्दी से लेकिन वो बात आपको समय जाएगी कि अचा बात यह है आप सारे सिनारियो को समझें आपको टैरिस टेकलियर कराया जा रहा है अब जित इंडिया का नेरेटिव यही है कि पाकिस्तान यह वाइलेशन करता है इसलिए कि यहां से टेरिस गुजारते हैं अब कश्मीर में जो आपकी मुवमेंट चल रही है उसको वो टेरिसम के साथ जोड़ना चाहता है कि यह आजादी की मुवमेंट नहीं है यह पाकिस्तान इसलिए था कि हम अपने उपर से टेरिसम का टेग उतरवाते हमारे पास सुबूतों की कमी है नहीं सबसे बड़ा दुख तो यह है कि खून हमारा बै गया बंदे हमारे मर गए कश्मीर में हम जहानी रहे और हमारे माथे पर टेग लगा हुए इंडिया ने लगवा दिया कि यह हम टेरिस्ट हैं और हम सबूत लेकर जाएं के दर यह टैग लगा हुआ है तो यह किसकी ने लगवा कामी है सर मैं हकूमत की इसमें मैं मैं को आपको छुपा के कह रहा हूँ मैं यह कहता हूँ कि कल बोशन का आपनी नाम लेते जब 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 महां पे सिकर्री का यह यह प्राइमनिस्टर ने जब तक्रीर करनी थी हमने उनको वो साथ उनको पैरग्राफ दो बना के दिये थे कल बोशन के कि यह आपने तक्रीर में शामिल करें बाज आपने तरह रख दिये अब चीज़ यह है कि कौन कौन से सबूत आपके पास नहीं मुदी के तराफी बियाना नहीं सुनती यह हमारा नेरेटिव बायर नहीं करती उसकी एक दो वजुहात हैं इसलामी जमूरिया पाकिस्तान इसलामी का नाम आज काड़ दीजिए आधी दुनिया आपकी बाद सुनना शुरू कर देगा उसके बादा नुकल विदा मुस्लिम कंट्री तो एक तो यह बड़े दो फैक्टर्स हैं जिसकी वएसे हकूमत जो दुनिया हमारे बाद सुनती उनके दुनियर सोग है जो जो जोड़ना किसका काम है पाकिस्तान देश्टगर्दों का मरकज है और खितने में देश्टगर्द एक्सपोर्ट कर रहा है सर यह जो नेरेटिव इसको हम क्यों नहीं रत कर सके और फिर हमीं दूमोर का का जाता है देखें ने उसकी वज़े यह जो पहले हमने बात जहां से शुरू की थी कि इंटरनेशनल लेवल पे रेप्रेजेंट करना गौर्मेट आफ पाकिस्तान का काम है डिप्लोमेटिक मनुवर या एक्स्टिरियर मनुवर जिसे हम फोज में कहते हैं उसको पाकिस्तान की गौर् हमारे पास जवाबात हैं कहां नहीं हैं देखें आज हमने इंडिया के पास कौन सर्षबूत है कि पाकिस्तान ने उसके पास टरॉरिजम की है जो कलबोशन लियादव से बढ़ा है कितने उनके डिप्लोमेट्स अभी भी हमने अपने मुल्क से निकाले हैं कि वो हमारे मुल होना वो आज तक रो रहे हैं और हर फोरम पे कहते हैं कि जी अजमल का साब और वो फलान तन्जीम का आदमी था और उसको हमने पकड़ा था हमारे मुल्क में कितनी उसके बाद देशतगर्दी हो चुकी है और उसके बाद रेड हैंड़े उनके बंदे हमारे पास मौजूद हैं हमने उनका नाम ने लिया फिर समझोता एक्सप्रेस जिसको उनके अपना एक करिनल उसमें इन्वाउड था और उनके अपनी ये फाइनिंग है आज तक हमने उसका मुतालबा उनसे नहीं किया अगर वो हमसे आफिज सहीद का या मशूद अजर का मुतालबा करते हैं तो तो उदर से हम उनका मुतालबा उनसे क्यों नहीं करते हैं और फिर हम जब इदर बात करते हैं जिसके हम आज भी बात कर रहे हैं। कि अजर्ण साथ मिल्क रिडिटी में भी रह चुके हैं बात करते हैं लाग जाके इतराफ करता है कल बोशन आपके पास है 15 अगस को तक्रीर करता है लाल के लिए के बार खड़े होके तो ब्रोच्टान का कहता है अगर भारत ने उतना बजट रखा हुआ जितना बज़त न कि अजर्ण साथ में बजट रखा हुआ था अपना जनर्ण अबलु कर्यूम साथ क्यों यह गार्मन की नकामी है सर गुल बोशन यादफ का का काफी गुल बोशन यादफ का नाम लिया जा रहा है सर वो जिन्दा जीता जाकता सुबूत इतनी बड़ी हमारी कामिया भी क्या हम उसे वो फाइदा ले सके जो हमें लेना चाहिए था दूर्ण वो चेरा भारत का दूनिया को जो हमें दिखाना था सथय देखे खे इतनी पाकिस्तान में दाखल होने से हैं Всё बहर भी ताकते जिनको आप कन्विन्स करना चाते है उन्हें पता है कि अफगानिस्तान से क्या हो रहे हैं अगर अफगानिस्तान में नेटो का कंट्रोल है और वहां बारा कोंसल खाने बने हुए हैं और जासूस पो लांच करते हैं या वो जो बिया ले के लोग हैं तो क्या उनको पता नहीं है गिए क्या गेम है सारी दुनिया की इंटेलिजेंस एजन्सी अमाई से लिए कौन कहता है खामोश बैठे रहे हैं लेकिन आप एक स्वीप करके इदर चले जाते हैं एक स्वीप करके हम यह कहते हैं कि हम अपने एफट पूरी कर रहे हैं पूरी हर लिहाद से हर लेवल की उपर हो रही है एफर्ट लेकिन अगर उस एफर्ट का समर सामने नजर नहीं आता और लोग इंडिया को ये नहीं कहना चाते कि यार कश्मीर की उपर लोगों की आँखों में आपने बुलिट मारे हैं इस से बड़ी कू वहयात बात या बेशर्मी की बात हो सकती है जो इंडिया ने ये एक मतलब है हकारत अमेज और इंसानियत सोज मजालम कियें मैं ये लेके गया बरतानिया में हाऊस आफ लार्ज का भी दिखाया हाऊस आफ कामर्ज का भी दिखाया उनके ठिंक टैंक्स को भी बताया और वा खुदा बहुत से अच्छा फिर उनके एक मैं हमने का आप विजट करें और किश्मीर इंडिया वाला ही ना करें पाकिस्तान के अंदर भी आए और आपको मैं अहमत फराज के शेयर ये भी सुनाएगे मैं आपको एक सुनाएगे वो कहते हैं कि हर जिस्म दाख दाख था लेकन फराज हम बदनाम यू हुए कि बदन पे अबागो उचाडने वाले भी हम खुद दिये तो सारा कसूर पाकिस्तान के अब तक दिले खुश फहम को तुझसे हैं उमीदें ये आखरी शम में भी बुजाने के लिए आखरी शमा बुजने का इंतजार कर रहे हैं बात बहुत की जा सकती थी उस लेवल पर नहीं की गए क्यों का जवाब मेरे पास नहीं है पारेस साब देखिए अप मोदी साब की एक्टिविटीज और अपने प्राइम मिनिस्टर की एक्टिविटीज का मोदना करने हैं मोदी कोई फोरम नहीं छोड़ता कोई विजिटर अदर आ जाए उसके मुझसे जरूर कहल लवाता है कि पाकिसान टरिरिसम करवा रहा है और इसी तरह बहुए कि ही दुनिया में जाता है वह जा के पहले हमारे हाँ तो हमारे घर का आदमी तयाब अरदिगान आया मुझे नहीं कहल लवा सके केंड़िया टरिर है यह किसी को कहना चाहिए था किमारे टेरिस्ट देखें यह कंडेम नहीं यह थोड़ा सा आगे बढ़े एक बात सुने मैं यह कहना चाहता हूं कि मुदी के साथ तो नवाज नवाज शरीफ का कंपैरिजन इस तरह न करें बिकाज मुदी एक टेररिस्ट है मुदी एक अभी बीजेपी की हकूमत नी आर एसस सुपर आर एसस और हिंद दत्वा की हकूमत है वो एक ताच्छा तो इसलिए अबामा के साथ कर लें तो देंगे ना वो अपने तोर पे नवा शरीफ एक मुहजब मुल्क का एक सिवलाइजड मुल्क का एक प्राइम इनिस्टर है वो मुहजब जबान में बात करेगा और हर फोर्म के सारी जिम्मेदारी आपकी फौच के ओपर नहीं ने शाबास दिया कि आपने युनाइटिड नेशन में जाके इसको पेस के उठाय ह हम अपने ताउर की उपर हकूमती साथ अपर सब कुछ कर रहे हैं देखे हमारा जोर सारा अंदर अपनी हकूमत बैशिंग की उपर नहीं होना है जाए हम एतराजाद को वेलकम करते हैं और मैं समझता हूँ बहुत सी इंप्रूब्मेंट करनी चाहिए लेकर एक बात मैं ना डिफेंस का मनिस्टर था अभी बुक्रो साथ का फारन अफ मनिस्टी तो उनको पता थी यह लेकिन यहां लगता है कि मिया मुहमन दाशिर साब ना तज़र्बे को बहुत एहमिया देते हैं वजीर खारजा से लेके गवरनर सिन तक सिर्फ तज़र्बा ही तज़र्बा ह जो है यह खत्म क्यों नहीं हो रही है जबकि यह तमात तज़ी है यह कहते हैं कि अगर जंग हुई तो ज्यादा नुकसान भारत का होगा तो यह सब जानते हुए उसको समझ में क्यों नहीं आ रहा है इंडिया के अंदर भी उसके उपर तनकीद हो रही है और इतना काम हमार प्राइम मिनिस्टर राफ पाकिस्तान सुप्रीम कमांडर कौन हमें रिप्रिजेंट करेगा अगर मुदी हमें इलानिया ये कहता है कि मेरा बंगला देश की आजादी में हमारा कुन है अपनी चार्शीट वो खुद कर रहा है कि हमने यहां इसा डाला है पाकिस्तान तोड़ने में जिसको प्राइम मिनिस्टर इकरार कर रहा है और सबूत हमारे आतमे है उसको तो हम दुनिया में सेल नहीं कर सकते हैं और हमारे ओपर जूटा लगने वाला इल्जाम उससे हम इतने खाइफ हैं जो बात जनल लोदी ने कही थी थोड़ी सी मैं उसको कर गए यही दो चीज़ हमारी स्ट्रेंथ हैं इसलाम और नुक्लिय डिवाइस अगर यह हमारी कमजोरी बन रही है तो नहा हम अफगानिस्तान है ना फिडल कास्टरों से कमजोर है ठीक पाकिस्तान शूट स्टेंड इस ग्राउंड जनल नहीं दोदी साहब जनल दुक्यूंग साहब जनल अन्दे बहुत शुक्रिया आपकी शिर्कत का प्रोग्राम में अपने अपने मुल्का ख्याल रखिएगा फारेज राज़े को जाज़े दीजिए अल्हाने के बाद शूट से नहीं दूस्तान अ है